हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है। दोस्तों, हमारे देश के अनमोल रतन टाटा जी हम लोगों के बीच नहीं रहे, ये आप लोग सब जानते हैं। लेकिन क्या आप ये भी जानते हैं कि उनके दिल में क्या बसता था? उनके दिल में बसता था होटल ताज, मुंबई का मशहूर होटल होटल ताज और हमारे देश की शान। तो आइए दोस्तों, हम लोग रतन टाटा जी के मरणोपरांत उनको विनम्र श्रद्धांजलि देते हुए प्रभु से ये प्रार्थना करते हैं तो कि उनको अपने परम धाम में सदगति दें और हमेशा उनकी यादें हमारे दिलों में, हर भारतीयों के दिलों में बनी रहे। दोस्तों, रतन टाटा जी के बहुत ही उपकार हैं हम लोगों के ऊपर और माँ भारती के ऊपर। हिंदुस्तान हमेशा रतन टाटा जी का ऋणी रहेगा। हमारा देश हमेशा रतन टाटा जी का ऋणी रहेगा और हम आप लोग भी रतन टाटा जी के ऋणी रहेंगे। दोस्तों, रतन टाटा जी एक ऐसे व्यक्तित्व थे जिन्होंने उद्योग जगत में अपना ही नाम नहीं, हिंदुस्तान का नाम किया था। 27 देशों में रतन टाटा जी का डंका बजता था दोस्तों, उनके नाम की चर्चा होती थी, लेकिन कभी भी उन्होंने अपने आप को उद्योगपतियों की लिस्ट में नहीं लाया। ये थी उनकी महानता। आजकल तो लोगों के पास थोड़ा सा भी पैसा होता है तो वो उद्योगपतियों की लिस्ट में आ जाते हैं, लेकिन मैं आपको बताते हुए ये हर्ष हो रहा है मुझे कि रतन टाटा जी इतनी संपत्ति दान कर दिए थे जितनी आज हमारे देश के बड़े-बड़े उद्योगपतियों के पास में है। खासकर जो हमारे देश के इस समय माने जाने उद्योगपति मुकेश अंबानी जी हैं। जितनी उनकी संपत्ति है मुकेश अंबानी जी की, उससे कहीं ज़्यादा रतन टाटा जी ने देश के गरीबों में, देश के विकास में दान कर दिया था। तो ऐसे माँ भारती के लाल को हम लोग मरणोपरांत विनम्र श्रद्धांजलि देते हुए अयोध्यानाथ से ये प्रार्थना करते हैं कि उनको अपने परम धाम में सदगति दें और उनके परिवार वालों को सहन शक्ति दें। दोस्तों, हमारे देश की शान होटल ताज, जहाँ पर विदेशी भी आने के लिए तरसते हैं, उसमें उस होटल में रुकने के लिए तरसते हैं। ऐसा होटल रतन टाटा जी ने हमारे देश को देकर गए हैं। जो होटल देश की ही नहीं, विश्व की शान है। लोग उसमें रुकने के लिए, उसको देखने के लिए, उसके सामने खड़े होकर सेल्फी लेने के लिए तरसते हैं। लेकिन वो होटल रतन टाटा जी ने क्यों बनवाया और कैसे बनवाया, आइए मैं आप लोगों को अपने इस चैनल के माध्यम से बताता हूँ। और अगर हमारी बातें आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। तो चलिए जानते हैं होटल ताज कैसे बना था और रतन टाटा जी ने उसे कब और कैसे बनवाया था। दोस्तों, बात 1903 की है, जब जे आर डी टाटा जी ब्रिटेन गए हुए थे और वहाँ पर उन्होंने एक होटल में रुकने की सोची। तो उस होटल में भारतीय होने के नाते उन्हें नहीं रुकने दिया गया। उस होटल में केवल गोरों को एंट्री थी। बस तभी से जेआरडी टाटा जी ने ये ठान लिया कि मैं इंडिया में ऐसा होटल बनवाऊंगा जिसमें रुकने के लिए विदेशी तरसेंगे और एक बार उसे देखने के लिए उनके मन में ज़रूर इच्छा होगी कि एक बार होटल ताज ज़रूर देखा जाए। तो दोस्तों, टाटा जी का ये होटल हमारे देश की शान है, हम भारतीयों की शान है और हर भारतीयों को हमें गर्व है कि माँ भारती के वीर सपूत ने माँ भारती के लिए ऐसा ऐसा काम करके गए हैं कि हम लोग हमेशा उनके ऋणी रहेंगे, हमेशा उनके आभार व्यक्त करते हुए, उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि देते हुए हम लोग हमेशा रतन टाटा जी के हमारे दिलों में रहेंगे रतन टाटा जी। और दोस्तों, एक बार पुनः रतन टाटा जी को नमन करते हुए आप लोगों से ये गुजारिश करता हूँ कि हमारे इस चैनल के माध्यम से रतन टाटा जी को विनम्र श्रद्धांजलि दें और उनको प्रभु से प्रार्थना करिए कि उन्हें अपने परम धाम में सदगति दें। जय माँ भारती। रतन टाटा जी अमर रहें, रतन टाटा जी अमर रहें, रतन टाटा जी अमर रहें। जय माता दी।